hello दोस्तों, अगर आप एक कम बजट वाली सीएनजी गाड़ी देख रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बेस्ट रहेगी। दोस्तों, आज हम एक कम कीमत में आने वाली सीएनजी गाड़ी जिसका माइलेज भी अच्छा है दोस्तों, जिसमें आपको पेलोड कैपेसिटी काफ़ी शानदार मिलती हो, जिसका लोडिंग एरिया बड़ी गाड़ियों जैसा मिलता हो आपको, तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बेस्ट रहेगी, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं एक कम कीमत में आने वाली Mahindra supro Duo CNG के बारे में। जी हाँ दोस्तों, इसकी कीमत तो कम है, लेकिन आपको इसमें माइलेज काफ़ी शानदार मिलेगा, साथ में इसमें पेलोड ऑप्शन आपको काफ़ी शानदार मिलेगा एंड लोडिंग एरिया भी आपको काफ़ी शानदार मिल जाता है। तो आज हम इस वीडियो में इस गाड़ी की संपूर्ण जानकारी आपको देंगे, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो दोस्तों सबसे पहले जानेंगे इस गाड़ी के फ्रंट से। तो दो आपको बता दूं, इसमें आपको काफ़ी बढ़िया हेलोजन हेडलैम्प मिल जाती हैं, साथ में आपको साइड में टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं और दोस्तों बीच में आपको महिंद्रा का लोगो मिलेगा। काफ़ी बड़ी आपको विंडशील्ड मिलेगी और डुअल वाइपर मिल जाते हैं आपको। और दोस्तों इसका ब्लैक बम्पर मिलेगा आपको और इसमें आपको फॉग लैम्प तो नहीं मिलते दोस्तों, लेकिन आपको स्पेस मिल जाती है जिससे आप आसानी से इसमें लगवा सकते हो। और अब बात कर लेते हैं साइड की, तो आपको बता दूं साइड में आपको सीएनजी डीओ की बेजिंग मिल जाती है, साथ में एक ग्रीन कलर का आपको बेजिंग मिल जाती है जिससे पता लगता है कि हाँ ये सीएनजी गाड़ी है। साइड में आपको इसकी बैटरी मिलेगी, दो आपको इसमें सिलेंडर मिल जाते हैं दोस्तों नीचे की साइड, और आपको इस गाड़ी में 12 इंच के मिल जाते हैं टायर। और अब बात कर लेते हैं इसके बैक लुक की, तो आपको बता दूं इसमें आपको काफ़ी बढ़िया टेल लैम्प मिल जाते हैं, साथ में आपको रिवर्स पार्किंग सेंसर मिलेंगे और दोस्तों नीचे आपको मिल जाती है इस गाड़ी की स्टेपनी। चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस गाड़ी के इंटीरियर की, तो आपको बता दूं इस गाड़ी में आपको काफ़ी बढ़िया सीटें मिल जाती हैं दोस्तों ड्राइवर एंड को ड्राइवर के लिए, और सीटिंग कैपेसिटी आपको डी प्लस वन यानी दो लोगों के लिए मिल जाती है। बीच में आपको हैंड ब्रेक मिल जाता है और इस गाड़ी में आपको फोर स्पीड मैनुअल गियरबॉक्स मिलेगा। उसके नीचे दोस्तों इसमें आपको बोतल होल्डर मिल जाते हैं और दोस्तों इसमें काफ़ी शानदार स्टीयरिंग व्हील मिलेगा, टू स्पोक स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है, बीच में आपको हॉर्न मिलेगा, बीच में आपको महिंद्रा का लोगो मिल जाता है। और दोस्तों इसमें आपको म्यूजिक सिस्टम तो नहीं मिलता, लेकिन स्पेस मिल जाती है। और दोस्तों इसमें आपको 12 वोल्ट का चार्जर सॉकेट मिल जाता है, काफ़ी स्पेस मिलेगी डैशबोर्ड के ऊपर दोस्तों। इस गाड़ी में आपको लोकेबल ग्लव बॉक्स मिल जाता है दोस्तों, जो काफ़ी अच्छी बात है। उसके ऊपर एक आपको ओपन ग्लव बॉक्स मिल जाता है इस गाड़ी में। और बात करें इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की, तो आपको काफ़ी शानदार इसका डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलेगा दोस्तों, जिसमें आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। इसमें आपको स्पीड के बारे में, इस गाड़ी के टेम्परेचर के बारे में, फ्यूल के बारे में, और आपको ओडोमीटर, ट्रिप मीटर सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस डिस्प्ले में आसानी से देखने को मिल जाएंगी दोस्तों। और दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस गाड़ी के इंजन के बारे में। तो आपको बता दूं इस गाड़ी में मिलेगा आपको टू सिलेंडर 909 सीसी का पॉजिटिव इग्निशन CNG इंजन, जिसकी पावर है दोस्तों 20 किलोवाट की एंड टॉर्क है दोस्तों 60 न्यूटन मीटर का। इस गाड़ी में आपको मिलता है फोर स्पीड मैनुअल गियरबॉक्स और माइलेज आपको काफ़ी शानदार मिल जाता है supro Duo CNG में। इसका माइलेज है दोस्तों जो कंपनी क्लेम करती है तेईस पॉइंट पैंतीस के एम पी एल का माइलेज, जो काफ़ी अच्छा माइलेज है दोस्तों। इस गाड़ी में आपको single plate dry friction type clutch मिल जाती है दोस्तों। और फ्यूल टैंक की बात करें तो आपको मिलता है पचहत्तर लीटर का सीएनजी टैंक मिलेगा दोस्तों, जिसमें आपको 12 केजी सीएनजी आसानी से आ जाती है। और दोस्तों एक्स्ट्रा इस गाड़ी में आपको 5 लीटर का पेट्रोल टैंक भी मिल जाता है इमरजेंसी के लिए। और दोस्तों इसमें सीएनजी के दो सिलेंडर आपको मिल जाते हैं। और अब बात कर लेते हैं इसके डायमेंशन की। तो आपको बता दूं इस गाड़ी की लेंथ मिलेगी आपको उनतालीस सौ सत्ताईस एम एम की। इस गाड़ी की विड्थ मिल जाती है आपको 1540 एम एम की। इस गाड़ी की हाइट मिल जाती है आपको 1900 एम एम की। और दोस्तों इसका ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है आपको एक सौ अट्ठावन एम एम का। और इस गाड़ी का व्हील बेस है दोस्तों 1950 एम एम का। चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस गाड़ी के जी वी डब्ल्यू की, यानी कि ग्रॉस व्हीकल वेट की। तो आपको मिल जाता है इस गाड़ी में 1850 केजी का। दोस्तों इस गाड़ी में फ्रंट एंड रियर में लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन मिल जाते हैं, आगे एंड पीछे सात से आठ आपको आगे मिलेंगे, इतने ही आपको पीछे मिल जाते हैं, जो काफ़ी बढ़िया है दोस्तों। टायर साइज इसमें आपको एक सौ पैंतालीस आर बारह इंच के टायर मिलेंगे, जो काफ़ी बढ़िया है। और इसमें आपको सत्तर की टॉप स्पीड मिल जाती है। और दोस्तों एक बात बता दूं आपको, इस गाड़ी का फ्यूल टैंक एक बार फुल करवाने पर यह गाड़ी चल जाती है 325 किलोमीटर नॉन स्टॉप। और दोस्तों अब बात करेंगे लोड बॉडी एरिया की। तो आपको बता दूं इस गाड़ी की लोड बॉडी जो लंबाई मिलेगी आपको वो मिल जाती है सात फीट पाँच इंच की, जो काफ़ी बढ़िया है। और चौड़ाई मिल जाती है दोस्तों पाँच फीट की। और पेलोड कैपेसिटी आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है supro Duo CNG में, इसमें मिलेगी आपको 750 केजी की। ठीक है दोस्तों, अब बात कर लेते हैं लास्ट में इस गाड़ी की कीमत की। उससे पहले बता दूं आपको Tata Ace gold CNG जो नया वाला है उसका हमने वीडियो बनाया है, वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप जाके देख सकते हो। और हमने कई गाड़ियों के, छोटी गाड़ियों के, बड़ी गाड़ियों के रिव्यू किए हैं, तो आप देख सकते हो नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके। और दोस्तों अब बात करेंगे कीमत की, तो आपको बता दूं Mahindra supro Duo CNG अभी आपको ये गाड़ी मिल जाती है छः लाख बत्तीस हज़ार रुपये में। ये है इसकी एक्सशोरूम कीमत दोस्तों। और ऑन रोड कीमत की बात करें तो ये आपको तकरीबन सात लाख रुपए में आसानी से मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, thank you दोस्तों।